नमस्कार, आप सभी का स्वागत करती हूं bharat 24 पर। मैं हूं आपके साथ पूर्णिमा मिश्रा और वक्त है dahaad का और आज उसी वोटिंग से जुड़ी हुई खबर है और वो है जगह जम्मू कश्मीर को लेकर, जहां पर पांचवीं और आखिरी सीट यानी कि अनंतनाग सीट पर वोटिंग हुई और इस सीट पर वोटिंग का पिछले 40 सालों का रिकॉर्ड टूट गया है। शाम पांच बजे तक यहां पर इक्यावन फीसद से ज्यादा वोटिंग हुई है और इसी बीच pdp अध्यक्ष और अनंतनाग-राजौरी लोकसभा सीट से उम्मीदवार महबूबा मुफ्ती बीच सड़क धरने पर बैठ गई। महबूबा ने आरोप लगाया कि पुलिस ने वोटिंग से पहले उनकी पार्टी के कई एजेंट्स को पकड़ लिया है। महबूबा ने कहा कि उन लड़कों के खिलाफ कोई भी आपराधिक मुकदमा दर्ज नहीं है, लेकिन सिर्फ pdp एजेंट होने की वजह से उन्हें पकड़ा गया है। mehbooba mufti ने यह भी कहा कि उनके फोन की आउटगोइंग भी बिना किसी जानकारी के बंद कर दी गई और चुनाव आयोग से इसकी शिकायत का भी दावा उनकी तरफ से किया गया। हालांकि पुलिस का कहना यह है कि उसने कुछ लोगों को हिरासत में लिया है जिनका पिछला रिकॉर्ड खराब रहा है और ये लोग वोटिंग के दिन कानून व्यवस्था के लिए खतरा बन सकते हैं। पुलिस ने यह भी जानकारी दी, कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया और वो ओवरग्राउंड वर्कर यानी कि आतंकवादियों के सहयोगी हैं। इससे पहले जम्मू कश्मीर की सभी सीटों पर शांतिपूर्ण तरीके से मतदान हुआ। साथ ही इस चुनाव में बम्पर वोटिंग भी देखने को मिली है। 2024 लोकसभा चुनाव में पहली बार ऐसा हो रहा है कि किसी आतंकी संगठन ने चुनाव का बहिष्कार करने की धमकी नहीं दी है। आज इसी पर करने वाले हैं चर्चा कि आखिर जब कश्मीर में लोकतंत्र जीत रहा है, लोग इस उत्सव में बढ़ चढ़कर अपनी हिस्सेदारी निभा रहे हैं, तो कुछ नेताओं को तकलीफ आखिर क्यों हो रही है? चुनाव को पहले नॉन स्टेट एक्टर डिस्टर्ब करने की कोशिश करते थे, लेकिन जब ये हार गए तो स्टेट एक्टर एक्टिव हो चुके हैं।
आप यहाँ बिजवाड़ा में बंद वो है ना, और भी जितने लोग हैं आप जाके देखिए, उनका रिकॉर्ड देखिए, किसी के खिलाफ एफआईआर कभी दर्ज हुई है? झूठ बोलते हैं। इनको इलेक्शन रिग करने के लिए जिम्मेवारी दी गई, जैसे 87 में कुछ अफसरों ने किया था, आज ये लोग कर रहे हैं और इनके बस की बात भी नहीं है। सारा ऊपर से एलजी के ऑफिस से डायरेक्शन आ रही है, डीजी के ऑफिस से डायरेक्शन आ रही है, ये बेचारे क्या करेंगे? ये तो कठपुतली है। हमारे वर्कर्स को बंद किया है, उनका हक नहीं है वोट डालने का। जो हमारे दर्जनों के दर्जनों वर्कर, उनका वोट नहीं है, खाली mehbooba mufti का वोट है।
सब उस चुनाव से मुतमईन भी हैं, बढ़ चढ़ करके हिस्सा भी ले रहे हैं, तो कोई एक व्यक्ति उठ करके ये कह दे कि साहब ये चुनाव, अ, उस तरह से नहीं हो रहा जिस तरह से होना चाहिए, तो कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से ये बात झलकती है कि उनके अनुकूल नहीं हो रहा, शायद उनके पक्ष में नहीं जा रहा।
और इसी के साथ कुछ सवाल हैं और उन्हीं सवालों को शामिल करेंगे dahaad की इस चर्चा में और उसके बाद मेहमानों से आपका तारुफ करवाऊंगी। पहला सवाल यह है कि कश्मीर में शानदार चुनाव, लेकिन किसे किसे तनाव है? कश्मीर में बम्पर मतदान हो रहा है तो महबूबा क्यों परेशान है? बैलेट से हारी बुलेट अब नेता कर रहे हैं हट। नॉन स्टेट एक्टर हारे तो स्टेट एक्टर एक्टिव हुए। कश्मीर में रिकॉर्ड तोड़ वोट आतंकवाद पर आखिरी चोट है।